अब अब पाठ दस के बड़ी ऐसी की मात्रा के अभ्यास के बारे में मैं आपको बताऊँगी। अभ्यास पहला, किसने कहा, किससे कहा? क, भैया, मेरा भैया सैनिक है, ये बात किसने कही थी? किसने कहा? गवैये ने। और किससे कहा था? तैराक से। ख में पूछा गया है, मेरा भैया बैलगाड़ी चलाता है, ये किसने कहा था? तैराक ने। और किससे कहा था? गवैये से। नंबर दो, समान तुक बाल, समान तुक वाले शब्द लिखो। समान तुक वाले, जैसे तुक वाले मतलब थोड़ा ये जो पीछे की चीज़ होती है ना, ये उनकी बिल्कुल एक जैसी आनी चाहिए। सैर, बैर, बिल्कुल एक जैसी आई। जैसा, पैसा, मैं या, भैया, मैया और भैया, बैल, मैल या शैल, आप कुछ भी लिख सकते हैं। उनका जो पीछे की तुक है ना, ये बिल्कुल मिलती जुलती होनी चाहिए। नंबर तीन, प्रश्नों के उत्तर लिखो। यहाँ कुछ प्रश्न पूछे गए हैं, उनके उत्तर लिखने हैं। क नंबर पर प्रश्न पूछा गया है, कैलाश क्या है? क्या है कैलाश? कैलाश एक तैराक है। ख, ख में क्या पूछा गया है? कौन गा रहा है? गवैया गा रहा है। ग नंबर पर पूछा गया है, गवैये की बहन कौन है? गवैये की बहन शैली है। आगे बढ़ते हैं नंबर फोर पर। नंबर फोर पर पूछा गया है, चित्र के सही नाम पर निशान लगाओ। पहला चित्र किसका दे रखा है? बैल का। तो इसमें से ये चित्र सही है, ये आ, ये वाला सही है दूसरे नंबर पर, इसीलिए हम इस पर सही का निशान लगाएँगे। दूसरा चित्र दिया गया है कैमरा। कैमरे का ये देखिए दूसरे नंबर पर ही ये लिखा हुआ है। पहले है पैसा, फिर है कैमरा, उसके बाद कैदी। तो कैमरा हमारा यहाँ पर सही है, इसलिए हमने यहाँ पर निशान लगाया है सही का। आगे देखिए, आगे अभ्यास कार्य में पहले नंबर पर सही स्थान पर बड़ी छोटी से एड़ी की मात्रा, छोटी से एड़ी की मात्रा लगाओ। तो ठ पे ए सीढ़ी की मात्रा लगाएँगे तो क्या बनेगा? ठेला। माँ पे सीढ़ी की मात्रा लगाएँगे क्या बनेगा? मैं है मान, मेहमान। बा पे सीढ़ी की मात्रा लगाएँगे बैर।
बेर। पा पे ए से एड़ी की मात्रा लगाएँगे तो क्या बनेगा? पेड़। नंबर टू पर सही स्थान पर बड़ी ए से ऐनक की मात्रा लगाओ। तो सा पे बड़ी ए से ऐनक की मात्रा लगाएँगे तो क्या बनेगा? सैनिक। बा पे बड़ी ए से ऐनक की मात्रा लगाई क्या बनेगा? बैलगाड़ी। मैंने आपको इन दोनों के स्वर का डिफरेंस भी बताया था, अंतर भी बताया था। जैसे माँ पे ए से एड़ी, ए से एड़ी का स्वर आता है ए और बड़ी ए से ऐनक का स्वर आता है ए। इसको बोलते हैं ए और इसका ए करके स्वर आता है। तो ये हो गया बैलगाड़ी। पा पे से बड़ी से ऐनक की मात्रा लगाएँगे तो क्या बनेगा? पैदल, मैदान, हैरान। हैरान। अब नंबर थ्री पर आते हैं। बड़ी छोटी ए से एड़ी अथवा बड़ी ए से ऐनक की मात्रा वाले शब्द अलग अलग लिखो। तो यहाँ पर एक कविता दे रखी है, तो इनमें इसमें से हमें बड़ी ए से ऐनक और छोटी ए से एड़ी की मात्रा के शब्द अलग करके लिखने हैं। पहले हम कविता पढ़ते हैं। रामू जी ने केला खाया, खाकर छिलका उधर गिराया, छिलके पर जब फिसला पैर, अपने से ही निकला बैर, याद आ गई अपनी नानी, बस इतनी सी है कहानी। तो ये ए से एड़ी की मात्रा है। ए से एड़ी की मात्रा के हमने शब्द निकाले इसमें से केला, छिलके, अपने और से। इसमें से जितने भी बड़ी छोटी से ऐनक की, छोटी से एड़ी की मात्रा के जो शब्द थे वो हमने निकाल लिए। अब आती है बड़ी से ऐनक की बारी। हमने यहाँ पे पैर, बैर और है ये शब्द निकाले हैं। उसके बाद अगला है नंबर फोर पर जोड़कर नए शब्द बनाओ। यहाँ एक कुछ शब्द दिए गए हैं, अक्षर दिए गए हैं और यहाँ हरे हरे कलर का एक गोला है, वहाँ पर एक अक्षर लिखा हुआ है ला। इसको मिला करके हमें कुछ नए शब्द बनाने हैं। जैसे के पे ला मिलाएँ, के के को ला के साथ मिलाएँगे तो क्या बनेगा? के ला। करेला, करेला, चेला, चेला। अगला शब्द है, अक्षर दिया गया है मैं, इस पर बड़ी से ऐनक की मात्रा लगी हुई है। मैं को इन अक्ष इन अक्षरों के साथ मिला करके लिखना है। मैं मैं को हम दा से मिलाएँगे तो क्या बनेगा? मैं दा, मैं या, मैं या, मैदान, मैदान। आगे बढ़ते हैं। नंबर फाइव, नंबर फाइव पर दिया गया है वर्णों को सही क्रम में लिखकर शब्द बनाओ। यहाँ पर जो अक्षर दिशा अक्षर हैं वो आगे पीछे लिखे हुए हैं, इनको सही क्रम में लगा करके शब्द बनाने हैं। नंबर क पर रा, या और ते, इनको सही तरीके से लिखेंगे तो बनेगा तैयार, तैयार। ख पर त, ह, मैं, न, इसको सही करके लिखेंगे, सही क्रम में लगाकर मेहनत मेहनत, सही क्या शब्द बनेगा? मेहनत। ग पर, ग को इसको सही तरीके से लगाकर लिखेंगे तो बनेगा तैराक तैराक। घा पर इसको सही तरीके से क्रम में लगाकर लिखेंगे बनेगा शैतान शैतान। इस तरीके से हमने सही क्रम में लगाना सीखा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। नंबर सिक्स पर चित्र देखकर रिक्त स्थान भरो। तो यहाँ पर कुछ चित्र दिए गए हैं, उनको देख करके पहचान करके हमको भरना है। क नंबर पर पहला चित्र दे रखा है सैनिक का। सैनिक देश की रक्षा करता है। दूसरा चित्र दूसरे नंबर पर ख नंबर पर दे रखा है मैया। चित्र किसका बना हुआ है? थैला। थैला भरकर सामान लाई। ग पर, ग पे दे रखा है राजू। चित्र किसका है? सेब का। लिखेंगे सेब। राजू सेब खाता है। नंबर सात पर आते हैं। सही शब्द पर सही का निशान लगाओ। तो क पर एक एक तरफ क्या है? सही नंबर दिल, एक तरफ सही शब्द लिखे हुए हैं और दूसरी तरफ गलत। तो क पर देखिए थैला या थैला, तो थैला है वो सही का कौन सा वाला है? पहला वाला, क्योंकि इस पर बड़ी ए से यानी कि दो मात्रा लगी हुई है और एक मात्रा वाला गलत है। तो पहला वाला हमारा सही है, इसलिए हमने पहले पर निशान लगाया है। उसके बाद खा नंबर पर देश और डैश, जो एक मात्रा वाला है वो हमारा ठीक है, इसलिए हम उस पर निशान लगाएंगे। आगे बढ़ते हैं ग, भैया और भैया, जो भा वाल सेकंड नंबर का है, दूसरे नंबर का भैया, वो हमारा ठीक है, उसके आगे निशान लगाएंगे। घ पर तैराक और तैराक, पहले वाला ठीक है, इस पर बड़ी ऐसी ऐनक की मात्रा के, बड़ी सी ऐनक की मात्रा लगी हुई है ना, ये वाला ठीक है, तो इसके आगे सही का निशान लगाएंगे। अब आते हैं नंबर एट पर, दो दो शब्द बनाओ। छोटी सी एड़ी और बड़ी सी ऐनक की मात्रा के दो दो शब्द बनाने हैं। छोटी सी एड़ी की मात्रा के हमने बनाएंगे तो क्या बनेगा? मेला और खेल। ये तो हमारा है छोटी सी एड़ी की मात्रा के। अब बनाने हैं बड़ी सी ऐनक की मात्रा के, पैर और कैदी। अब आपको खुद से अभ्यास करना है कॉपी और लिखकर, कॉपी पर लिखकर भी इसकी प्रैक्टिस करनी है।